उड़ीसा के संबलपुर में इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट के स्थायी कैंपस की आधारशिला रख दी गई है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए स्थायी कैंपस की आधारशिला रखी है। मोदी ने कहा कि भारत मल्टीनेशनल्स दुनिया में छा जाए, ये समय आ गया है। टीयर टू, टीयर थ्री शहरों में आज स्टार्टअप्स बन रहे हैं। आज का स्टार्टअप कल का मल्टीनेशनल है। इसके लिए नए मैनेजर्स चाहिए। आज खेती से लेकर हर सेक्टर में रिफॉर्म किए जा रहे हैं। ब्रांड इंडिया को ग्लोबल पहचान दिलाने की जिम्मेदारी हम सबकी, खासकर युवाओं की है। इस दौरान मोदी ने यह भी कहा कि आईआईएम का नया कैंपस ओडिशा को नई पहचान दिलाएगा। बीते दशकों में एक ट्रेंड देश ने देखा, बाहर की मल्टीनेशनल्स कंपनियां बड़ी तादाद में आई और आगे बढ़ी। ये सदी नए मल्टीनेशनल्स के निर्माण का रहा है। जो लोग संबलपुर के बारे में ज्यादा नहीं जानते, आईआईएम के बनने के बाद एजुकेशन का हब बन जाएगा। सबसे खास बात यह होगी कि यह पूरा इलाका प्रैक्टिकल लैब की तरह होगा। 2014 तक हमारे यहाँ 13 आईआईएम थे, आज 20 हैं। अब दुनिया में अपॉर्चुनिटीज हैं तो चैलेंजेस भी नए हैं। डिजिटल कनेक्टिविटी 21वीं सदी के बिजनेस को ट्रांसफॉर्म करने वाली है। भारत ने भी इसके लिए रिफॉर्म्स किए हैं। हमारी कोशिश समय के साथ नहीं बल्कि उससे आगे चलने की है। आज जितना ह्यूमन मैनेजमेंट जरूरी है, उतना ही टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट भी जरूरी है। कोरोना के दौरान देश ने मास्क, पीपीई किट, वेंटिलेटर का परमानेंट सॉल्यूशन निकाला। मैनेजमेंट का मतलब बड़ी कंपनियां नहीं, जरूरतें पूरी करना है। हम अब शॉर्ट टर्म नहीं, लॉन्ग टर्म समाधान के बारे में सोचने लगे हैं। मोदी ने कहा कि जो गरीब कभी बैंक के दरवाजे तक नहीं जाता हो, ऐसे 40 करोड़ लोगों के खाते खोलना आसान नहीं है। मैनेजमेंट का मतलब बड़ी कंपनियां नहीं, लोगों की जरूरतों को पूरा करना है। रसोई गैस एक लग्जरी बन गई थी, गरीबों को इसके लिए चक्कर लगाने पड़ते थे। 2014 तक देश में रसोई गैस की कवरेज सिर्फ 55% थी। इसकी वजह परमानेंट सॉल्यूशन सोच की कमी थी। इसी रफ्तार से चलते तो हर घर में गैस पहुंचाने में पूरी सदी लग जाती। शुरुआत करना तो आसान होता है, पर उसे 100% पर लाना बहुत मुश्किल होता है। घरों में गैस पहुंचाने को लेकर केस स्टडी की जा सकती है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.